हेलो दोस्तों, welcome back to the Gujarati chess zone. How to play against D4 की सीरीज अभी हम लोग देख रहे हैं कि D4 के सामने कैसे खेला जाए। इससे पहले मैंने कम्प्लीटली 6 वीडियोस अपलोड कर लिए, जिसमें आपको क्वींस गैम्बिट एक्सेप्टेड के बारे में बताया था और D4 के सामने हम अलग अलग वेरिएशंस, अलग अलग लाइन के सामने कैसे खेला जाए वो मैं दिखा रहा हूँ अभी। इससे पहले हमने देखा था लास्ट वीडियो में how to play against London system, मतलब D4 खेलने वाला प्लेयर London System opening जब खेलता है तो उसके सामने आप ब्लैक से कैसे रिप्लाई दोगे, ये इससे अगले वीडियो में मैंने बता दिया है। आज हम देखेंगे किंग्स फियांचेट्टो और टॉर अटैक, ये दो वेरिएशन प्ले अगेंस्ट D4। तो चलिए सबसे पहले मैं दिखाऊंगा किंग्स फियांचेट्टो। तो यहाँ पे D4, D5, knight F3, knight F6। ये अब इस मूव के बाद अगर वाइट E3 करता है तो आपको समझ लेना है यहाँ पे कॉलेज सिस्टम खेलने वाले हैं। कॉलेज सिस्टम के अगेंस्ट खेलने के लिए आपको सीखना है तो मेरा अगला वीडियो मिस मत कीजिए, इसके बाद का वीडियो कॉलेज सिस्टम अगेंस्ट में बताऊंगा। अभी देखते हैं किंग्स फियांचेट्टो G3। यहाँ पे वाइट G3 करके खेलते हैं, नाइट F3 bishop G2 वाला वेरिएशन। यहाँ पे बेस्ट चॉइस में आपको बताऊंगा C6, BG2 और यहाँ बिशप G4। अब कैसलिंग नेचुरल मूव है, यहाँ पे आपको E6 अथवा नाइट BD7 दोनों मूव चलते हैं। नाइट BD2 के बाद E6, उसके बाद वाइट खेलेगा रुक E1 और यहाँ E4 direct खेलने वाला वाइट का प्लान है, इसलिए बिशप E7 जरूर कीजिए तुरंत। वाइट खेलेगा E4, यहाँ पॉन एक्सचेंज कर लो, pawn takes pawn, knight takes pawn और यहाँ आप कैसल कर सकते हो। अगर वाइट ने एक्सचेंज कर लिया, पर एक्सचेंज से पहले C3 जरूरी है। यहाँ पे आपको खेलना है रुक E8। अगर वाइट ने पहले एक्सचेंज कर लिया नाइट टेक्स नाइट, तो आपको यहाँ बिशप टेक्स नाइट करना है, ना कि नाइट BD7 से। C3 के बाद आपको खेलना है RE8 और नाइट टेक्स नाइट के बाद बिशप टेक्स नाइट। ये एक सिंपल डेवलप वाले मूव्स है, इसमें कोई गेम दोनों की इक्वल रहेगी। यहाँ तक देखिए आप ग्राफ में देख सकते हो कि टोटली इक्वलाइज दिखा रहे गेम। तो आप फियांचेट्टो के सामने इस प्रकार खेल सकते हो। अब दिखाता हूं मैं आपको Tor attack. Okay, Tor attack में क्या होता है, D4 D5 knight F3 knight F6, ये दोनों मूव बहुत सारी ओपनिंग में है। अब यहाँ पे थर्ड मूव में वाइट बिशप G5 करके खेलता है, तो इसे कहते हैं टोरे अटैक। तो टोरे अटैक में आपको करना है नाइट E4। अब यहाँ से दो लाइन होती है, एक तो है बिशप H5 और दूसरी लाइन है बिशप F4। तो चलिए पहले देखेंगे बिशप H4 जो पॉन को पिनिंग कंटिन्यू रखता है। यहाँ आपको करना है C5। इस पोजीशन में वाइट की ओर से बेस्ट चॉइस होता है E3। उसके बाद क्वीन B6। अब यहाँ पे बेस्ट चॉइस होगा क्वीन C1। हालांकि B6 कई लोग खेलते हैं B3, लेकिन B3 weakness हो जाएगी। यहाँ पे सारे डार्क स्क्वायर ओपन हो जाएंगे, पॉन टेक्स पॉन करके BB5 E5 वगैरह बहुत सारी थ्रेट आपके पास है। तो यहाँ पे क्वीन C1 जरूरी है। उसके बाद आपको खेलना है pawn takes pawn, pawn takes pawn और फिर G5। अब ये सरप्राइज मूव है, सैक्रिफाइस। मान लो कि अगर वाइट ने बिशप टेक्स पॉन मार लिया तो यहाँ पे आपको नाइट टेक्स G5 करना है। अब आप देख सकते हो कि क्वीन टेक्स G5 possible नहीं है क्योंकि यहाँ पे क्वीन B2 मर रहा है। नाइट टेक्स G5 अगर किया यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको बिशप टेक्स मतलब पिन कर देना है। उसके बाद बेस्ट चॉइस वाइट की होगी F4 और यहाँ पे आप अटैक शुरू कर सकते हो नाइट C6 से D4 पे। उसे बचाने के लिए अगर C3 किया तो यहाँ आपको F6 करके नाइट को रिट्रीट करके E5 करके सेंटर में ज़बरदस्त गेम आपकी हो जाएगी। और यहाँ पे ज़्यादातर देखिए आप ग्राफ में देख सकते हो कि ब्लैक माइनस प्लस मतलब ब्लैक is winning, इस पोजीशन में ब्लैक जीत रहा है। तो टोर अटैक में एक तो ये है, दूसरा वेरिएशन हम देखेंगे बिशप F4। चलिए यहाँ पे जब नाइट आप खेलते हो तो वाइट बिशप F4 अगर करता है तो यहाँ आपको करना है C5। दोनों वेरिएशन में आपका C5 जरूरी है। वाइट रिप्लाई देगा E3, same reply है, बिशप H4 या F4 हो, लेकिन C5 आपकी गेम को ओपन करेगा। यहाँ भी आपको खेलना है QB3 attack on B2। अब देखो क्वीन C1, ये इस लाइन में भी क्वीन C1 ही बेस्ट बता रहे हैं। क्वीन C1 में आपको CD4 कर देना है, सेम पोजीशन ED4, सिर्फ वहां पे बिशप H4 था, यहाँ बिशप F4 है, ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पे नाइट C6 develop करना है, ये पॉन पे प्रेशर, वाइट रिप्लाई देगा C3 और उसके बाद बिशप F5।
यहाँ पे बिशप E2 white castling की तैयारी करेगा। यहाँ पे आप खेल सकते हो रुक C8, night B4 का प्लान है।
会讲了吗？
अगर वाइट ने नाइट BD2 किया तो यहाँ पे आपको खेलना है E6, उसके बाद वाइट करेगा कैसलिंग और यहाँ पे आपको खेलना है बिशप E7। White reply देगा नाइट टेक्स E4, यहाँ पे D takes E4 और नाइट E5 और सिंपल नाइट टेक्स D4। तो ये पोजीशन में कंप्लीटली ब्लैक के फेवर में है। गेम इक्वलाइज बता रहे लेकिन पोजीशन ब्लैक के फेवर में है। तो अगले वीडियो में आपको मैं बताऊंगा how to play against college system और दूसरे वेरिएशन एक और लास्ट बचा है इसके बाद ब्लैकमार डायमर गैम्बिट। इतना खत्म होने के बाद पूरी D4 against की सीरीज आपके सामने रेडी हो जाएगी। आप सभी वीडियो वन बाय वन देख लीजिए। ये 7th video है, इसके बाद 2 वीडियो और बनने वाले हैं, तो टोटल हो जाएंगे 9 वीडियो। और कंटिन्यूज आप 9 वीडियो देख लीजिए, आपका D4 का जो भी खौफ है सब दूर हो जाएगा। तो जल्द ही मिलेंगे नए वीडियो में। जय हिंद, जय गुजरात।